हे फ्रेंड्स, तो काफ़ी क्विक रिव्यू में बात करते हैं फिल्म ghuspaithiya की, जिसके ट्रेलर को देख करके मुझे पहले से ही ये बात पता चल गई थी कि फिल्म का कंटेंट असल में अपनी कहानी पर ही काफ़ी ज़्यादा फोकस करते हुए, वो कहते हैं ना कि कंटेंट लवर के लिए कुछ अलग निकाल करके देने की कोशिश कर रहा है। जिन सब में अब ये फिल्म पास भी होती है या नहीं, उन सारी डिटेल्स पर तो बात करेगी ही, लेकिन उससे पहले आ जाए कहानी पर। तो कहानी अगर आप ट्रेलर देखो तो पता चलती है कि साइबर क्राइम पर है, जिसका अगर कोई मिसयूज करना शुरू कर दे, जो कि इस फिल्म में Akshay Oberoi करते भी है, तो अब उन सभी मुसीबतों से विनीत कुमार सिंह का कैरेक्टर कैसे निकलेगा और इन सब के बीच उर्वशी रौतेला जो कि उनकी वाइफ का रोल प्ले कर रही है, क्या स्टैंड लेती है क्या नहीं, उन सभी पर यह फिल्म फोकस डालती है पूरे दो घंटे बारह मिनट के आसपास के रन टाइम से, जो कि मेरी नजर में इस फिल्म के कंटेंट के हिसाब से तो डेफिनेटली आपका देना बनता ही है, क्योंकि मेकर्स की तरफ से जैसे कि मैंने कहा कंटेंट को ही किंग मानते हुए इस फिल्म की कहानी को अच्छे टैलेंटेड एक्टर्स के साथ ही कोलैब कर कर बनाया गया है। यानी देखा जाए तो फिल्म स्टार पावर्स को पूरी तरीके से साइड में रखकर जितना ज्यादा फोकस अपने कंटेंट पर करती है, वो चीज आपको फिल्म देख करके काफी अच्छी तरीके से पता भी चलता है, जिसके लिए मेकर्स को तो दाद देना बनेगा ही, क्योंकि ये फिल्म उस ट्रैक पर मेरी नजर में तो बिल्कुल भी ना भटकते हुए भले से ही थोड़े बहुत फ्लॉ क्यों ना रखे, लेकिन फिर भी एक अच्छे कंटेंट को प्रोवाइड करने में कामयाब हो रही थी, जिसे देख करके मैं यही सोच रहा था कि ये फिल्म जितनी ज्यादा ऑडियंस को पता चले उतना ही अच्छा रहेगा। इसलिए जैसे ही जब मैंने इस फिल्म की, वो कहते हैं ना कि पहली स्क्रीनिंग अटेंड की, तभी ही तुरंत वीडियो बना करके मैं आपको ये बात बता रहा हूँ, क्योंकि इस तरीके की फिल्म को लेकर के मैं इतना ज्यादा सरप्राइज रहूंगा ये बात मैंने खुद नहीं सोची थी। ऊपर से फिल्म साइबर क्राइम के मुद्दे को तो उठाती ही है और इसी के साथ साथ इमोशनली और फिजिकली जो भी इम्पैक्ट डालती है, हाँ हाँ फिल्म के लीड कैरेक्टर पर ही उसे एक्टर अपनी एक्टिंग के बलबूते पर काफी अच्छी तरीके से कैरी करते हैं। इसलिए मैं कहूंगा कि फिल्म की कास्टिंग डिपार्टमेंट का काम फिल्म के दो लीड एक्टर को लेकर के बहुत ज्यादा अच्छी थी, क्योंकि इन दोनों ही एक्टर के बीच जिस भी तरीके की कॉन्फ्लिक्ट चाहिए थी वो डायरेक्टर ने बखूबी इन दोनों एक्टर से निकाली है। जिस तरीके की वेव पर मैं चाहूंगा कि बॉलीवुड की तरफ से भी ऐसे ही कंटेंट पर ज्यादा ध्यान दिया जाए, क्योंकि ये फिल्म उसी ट्रैक पर चलती हुई ऐसी फ्रेशनेस लाती है जिसकी आज की तारीख में ऑडियंस को काफी ज्यादा जरूरत भी है, क्योंकि ऑडियंस वही पुराने घिसे पिटे कंटेंट एक हिसाब से कह सकता हूँ कि देख देख करके पक गई है। ऐसे में अगर मेकर्स की तरफ से ही अच्छे कंटेंट पर फोकस नहीं किया जाएगा तो फिर ऑडियंस अच्छे कंटेंट की तलाश में तो भटकेगी ही, जो कमी मुझे लगता है कि ghuspaithiya film पूरी भी करती है, वो भी बहुत अच्छी तरीके से, जिसे लेकर के तो कहना यही रहेगा कि इस वीक एक अच्छा कंटेंट थिएटर में आपको बुला रहा है, जिस पर अब देखना न देखना आप पर डिपेंड करता है। बाकी फिल्म फैमिली के साथ भी देख सकते हो, इस बात की भी श्योरिटी अभी ही कर दूं तो ठीक रहेगा। इसके अलावा आपने फिल्म देखी है तो आपकी क्या राय बनती है वो आप मुझे कमेंट में लिख कर बताइएगा, क्योंकि मेरी तरफ से फिलहाल तो बस इस क्विक रिव्यू में इतना ही। बाकी मैं हूं Aziz, movies talk show channel like share subscribe भूलना मत भूलूंगा। जल्दी दूसरी किसी वीडियो में, टिल then bye.